आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं रेटिम-ए क्रीम के बारे में रेटिम-ए क्रीम बहुत ही एक effective क्रीम है अगर आपको एक्ने पिंपल्स की कंडिशन हैं लेकिन इस क्रीम को यूज करने चेहें बहुत जानना बहुत जरह जुरूरी है ये किसी भी तरह का suggestion नहीं है आपको मैं इस वीडियो को बना रहा हूँ सिर्फ educational purpose के लिए आप बस इसके बारे में जान करें लीजिए बिना या मुझसे पूछे या किसी डॉक्टर से पूछे आप इसे use मत कीजेगा बिकॉज ये एक बहुत ही जादा effective retinoid है ये आपके skin को जितना जादा effect करेगा उतना जादा side effects भी जो है दे सकता है इसलिए इसके साथ में आपको बिल्कुल भी लापरवाही नहीं बरतनी है इसलिए जो जो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं उसी तरीके से आपको इस्तमाल करना है otherwise आपको बहुत सारे side effects हो सकते हैं and कुछ cases में ये side effect permanent भी हो सकते हैं जितनी जादा अच्छी cream है उतनी जादा ये बेकार भी हो सकती है आपके लिए बहुत सारे videos आपको इसके उपर मिल जाएंगे लेकिन किसी ने भी आपको डीटेल में इसके बारे में नहीं बताया हुआ और बहुत सारे लोग हैं जो कि ऐसी videos देखने के बाद में इसको यूज करना start कर देते हैं और उनको future में बहुत सारे side effects हो जाते हैं ये cream आपको बहुत सारे percentages में available है ये आपको 0.025% की concentration में available है ये आपको 0.05% की concentration में available है NG आपको 0.5% की concentration में available है चीक है तो ये एक retinoid acid based cream है retinoid acid बहुत ही जादा effective या मानने लिजे बहुत ही जादा strong derivative है vitamin A का retinoid बहुत तरह के होते हैं एक retinol होता है, retinoids होते है, retinoid acid होता है, retinoid esters होते है तो retinoid acid बहुत ही जादा effective होता है और ये पाया जाता है आपके mostly creams में तो retinoid A cream जो है retinoid acid से मिलकर बनी है बाकी retinoid serum साते हैं जो की काफी इतने जादा strong नहीं होते हैं इसलिए वो sensitive skin के लिए बहुत अच्छे होते है अगर मैं इस cream की बात करूँ तो इस cream sensitive skin के लिए इतनी अच्छी नहीं है बिकाज ये आपके skin को itchiness या burning sensation जो हो सकता है अगर आप इसको use करेंगे और इस cream को लगाने के बाद आगो कभी भी धूप में नहीं जाना है सबसे पहली चीज ये cream को किन लोगों को लगाना चाहिए तो सबसे पहले जिन लोगों को acne and pimples की condition है या उनको pimple marks की condition है तो आप इस cream का इस्तमाल कर सकते हैं एक चीज जो को आपको दियान रखने है इस cream के uses के साथ में कि इसको बहुत ही जादा quantity में use नहीं करना है इसको बहुत ही कम quantity में use करना है because बहुत सारे cases में ये आपके skin को dry कर सकती है आपके skin को irritate कर सकती है और बहुत सारे cases में आपको redness की issue भी हो सकती है और अगर आप इसे धूप में लगा कर जाएंगे तो यह आपकी skin को बहुत जादा harm कर सकती है आपकी skin काली पड़ सकती है और हो सकता है कि एक layering से बन जाए आपकी skin के उपर जो कि permanent होगी और वो जल्दी से remove नहीं होने वाली है तो यह चीज आपको ध्यान रखना है तो धूप से बिल्कुल आपको अपने face को बचाना है तो इसलिए जबी भी आप एक retinoid acid cream यूज करें तो हमेशा एक अच्छी quality का sunscreen minimum SPF 50 आपको ज़रूर जो है add करना है अपने skin के routine में otherwise आप इस cream को यूज ना करें इस cream को यूज कैसे करना है सबसे पहले हम उस पर बात करें तो देखिए यार अगर आप स्क्रिम को यूज करना चाहते हैं 1st week से शिर्फ week में 2 बार इस cream को यूज करना है तो अगर आप जैसे का आज इस cream को यूज करने है तो आप 3 दिन छोड के इसको cream को use करेंगे, सिर्फ आपको week में दो बार ही use करना है, उससे जादा नहीं करना और ऐसा आपको initially दो week तक करना है, उसके बाद आप every alternate day, यानि कि एक दिन छोड़के एक दिन आप इस cream का इस्तिमाल कर सकते हैं अगर आपको issue थोड़ा सा जादा है तो आप इसे daily basis पर इस्तिमाल कर सकते हैं लेकिन एक महीने के बाद में एक महीने तक आपको पहले week में दो बार फिर every alternate day इस तरह से ही इसको इसको इस्तिमाल करना है और इसको बहुत ही कम size में आपको इस्तिमाल करना है और हो सके तो आप इस cream को लेते हुए अपने हातों का इस्तिमाल ना करें आप चाहें तो कोई cotton ball ही आचिस की तिली होती है उसके थूँ भी आप इसे अपने skin के उपर लगा सकते हैं तो कोशिश कीजेगा कि आप अपने हातों को ना लगाए इससे cream की potency खराब होती है और cream इतनी जाला effective नहीं रहती है तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है एक तिली ले लिजी और तिली में जितनी आपके cream आती है उतनी cream अपने हातों की थूँ बाद में आप लगा सकते हैं जो tube है उसके अंदर आपको उंगलिया नहीं लगानी है उससे उस cream की effectiveness कम होती है तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है इस cream को आपको दो महीने से ज्यादा इस्तिमाल नहीं करना है दो महीने से ज्यादा इस्तिमाल करने पर आपको problem होगी यह एक steroid based cream नहीं है बहुत सारे लोग पूछते हैं क्या एक steroid based cream है बिल्कुल भी यह एक steroid based cream नहीं है यह vitamin A का derivative है retinoid उसकी cream है यह आपके सिर्फ topical use के लिए है तो आप इसको खाएं नहीं please बहुत सारे लोग हैं जो की तरह तरह की वीडियो देख रहे हैं और खावी रहे तो यह आपको ओरली इसको कंजूम नहीं करना है इस चीज का आपको ध्यान रखना है यह सिर्फ topical cream है तो आप इसे topical या externally अपने face पे apply करेंगे ठीक है यह cream work करने में कितना ज्यादा time लेती है सबसे पहले आप इस चीज को जान लेते हैं तो यह cream work करने में कम सी कम एक महिना लेती है तो एक महिना आपको इस cream को देना पड़ेगा यह cream कैसे work करती है कि आगर आपकी skin बहुत ज़ीज़ा oily है तो आपकी skin को जो है बहुत तेजी के साथ में रिपैर होती है एंड बहुत ही ज्यादा अच्छे आपको रिजल्स मिलते हैं ठीक है तो ये क्रीम के बहुत सारे अच्छे पॉजिटिव साइड्स भी है लेकिन नेगेटिव साइड्स को भी आपको ध्यान रखना है इस क्रीम को हमेशा आपको और मैं इस क्रीम के ساتھ में आपको कभी कोई रेटिनॉल का उस्तिम नहीं करना हैं और आपको कोई कोई भी दूसरी क्रीम यूज नहीं करनी है विकार यह बहुत जढ़ा एक्थेटीव है और इसको आपको solo ही यूजकरना, इसके साथ में किसी अध्य की तरह के ingredient को मिक्स नहीं करता है कुछ ingredients हैं जो की आप इसके साथ में इस्तमाल कर सकते हैं जैसे की neither sermide है जैसे lactic acid तो इस तरह की mild exfoliant है वो आप इसके साथ इस्तमाल कर सकते हैं salicylic acid भी कर सकते हैं, अगर वो कम concentration में है, एक परसेंट तक अगर है, तो आप यूज़ कर सकते हैं, उससे ज़्यादा के केस में आपको इस cream को यूज़ नहीं करना, because salicylic acid and retinoid based creams दोनों ही आपकी जो skin है, उसको exfoliate करते हैं, तो ज़्यादा exfoliation की वज़े से आपकी skin बहुत ज़्यादा dry हो सकती है, और बहुत ज़्यादा skin dry होना अच्छा नहीं होता है, ठीक है, तो retinoid अगर आप use करना कर रहे हैं, अगर आप retinoid cream यूज़ करना चाहते हैं, और या आप use कर रहे हैं, तो आप कैसे start करें, बहुत साइल लोग confused होते हैं, कि हम 0.05 लें, या हम 0.025% वाली cream लें, तो देखिए, अगर आपका issue कम है, तो आप 0.025 से शुरुवात कीजिए, या आप beginner हैं और फर्स ताइम यूज़ करना चाहा रहे हैं, तो आप 0.025 से ही start कीजिए, लेकिन अगर आपको anti-aging के लिए चाहिए, या आपको बहुत सारे जुरुड़ियां है, fine lines है अपने चेहरे पे, तो आपको 0.05% concentration वाली क्रीम जो है खरीदनी पड़ेगी, और वही आपको use करना है, कि फर्स टू वीक्स तक आपको वीक में सिर्फ दो बार यूज़ करनी है, और उसके बाद आपको वीक में every alternate day यूज़ करनी है, और उसके बाद में आपको daily basis पर यूज़ करनी है, चीक है, तो आप इसको ऐसे तरह से यूज़ करेंगे, दूसरा आपके skin texture को smooth बनाती है, तीसरा आपके acne and dark spots को remove करती है, जो भी natural skin tone है, उसको brighten up करने में भी help करती है, लेकिन ये सबी results आपको कुछ महीनों में देखने को मिलते हैं, instant result के लिए ये cream आपके लिए अच्छी नहीं है, तो आप मुझे instagram पर यहाँ पर मेरा account देख सकते हैं, digital shubham, वहाँ पर आके अपने doubts clear कर सकते हैं, और सबसे अच्छा रहेगा आप YouTube के comment box में अपने doubts पूछें, उससे होगा क्या कि आपकी जैसे बहुत सारे लोग ऐसे होंगे, जिनको same doubt होंगे, तो अगर आपको आपकी doubt का जवाब मिलेगा, तो उसी से बहुत सारे लोगों को help मिलेगी, और YouTube को यह algorithm को भी इस वीडियो को आगे push करने में help मिलेगी, तो comment ज़रू कीजेगा, वीडियो को like ज़रू कर दीजेगा, सो मिलते हैं नेक्स वीडियो में, तब तक के लिए आपका दिन शुब रहे हैं,